फ्रेंड्स, चलिए आज पंडित जी से जानते हैं kalichodas के बारे में, जो कि कार्तिक मास का एक ऐसा पर्व है जिस दिन माँ काली की पूजा की जाती है, उनकी उत्पत्ति हुई थी इस दिन। तो पंडित जी से बाकी की जानकारी हम लेते हैं। पंडित जी, सबसे पहले हम ये जानना चाहते हैं कि kalichodas क्यों मनाई जाती है, क्या अर्थ है इस दिन का?
बिल्कुल बता देता हूँ मैं आपको। देखिए, kalichodas बेसिकली आद्या काली की जयंती है।
जी।
जिस प्रकार से कमला की जयंती दीपावली कही गई है, दीपावली से ठीक एक दिन पहले रात्रि को 12 बजे माता कालिका यानी कि जो आद्या शक्ति हैं, जिनसे सभी कमला भी उन्हीं से उत्पन्न हुई है, उनकी जयंती है ये।
जी।
और बेसिकली एक दिन पहले काली उत्पन्न हुई थी और इसी वजह से ये लक्ष्मी की बड़ी बहन कही जाती हैं। एक दिन बाद लक्ष्मी आई और ये समुद्र मंथन काल का पीरियड है। पहले धनत्रयोदशी के दिन धन्वंतरी देवता आए, उत्पन्न हुए अमृत कलश लेके। उसके बाद आद्या काली आई जिन्होंने उत्पन्न किया संपूर्ण संसार को, और उसके बाद लक्ष्मी आती हैं अमावस्या के दिन। तो ये मूलतः जो पर्व है ये आद्या काली जयंती का पर्व है। संसार की संरचना का आधा अंश है ये, शिव की वामांगनी है आद्या काली जयंती।
जी।
तो मूलतः ये जो पर्व है काली की जयंती का पर्व है और कली की जयंती का पर्व है।
जी पंडित जी, हमारी पिछली कुछ वीडियोस में आपने बताया कि माँ काली के दो रूप हैं, यानी कि उनको दो रूपों में पूजा जाता है। तो इस दिन माँ काली का कौन सा रूप है जो पूजनीय होता है?
देखिए, ये मूलतः वो काली हैं जो आद्या है। आद्या मतलब जिनसे पहले कोई नहीं था, और ये समुद्र मंथन से आई हैं।
जी।
ये ही शिव की वामांगनी कहलाती हैं और महाकालेश्वर की सहचारी हैं। इन्हीं से ही संपूर्ण संसार भस्म होता है और यही महाकालेश्वर के साथ मृत्यु का संचार करती हैं। महाकाली का मतलब क्या होता है? काल से भी परे, जो समय से भी परे हैं। तो लेकिन समय के अंदर जो आई, जन्म लेकर आई, तो वो महाकाली कहलाई।
जी।
काली के दो फॉर्म, एक आद्या काली और दूसरी काली। काली के भी दो मत कहे गए हैं, एक महाकाली, एक दक्षिण काली। तो काली के बहुत सारे भेद हैं, लेकिन उनकी वर्णना अभी नहीं की जाएगी, वो हम किसी अलग एपिसोड में ज़रूर वर्णना करेंगे।
जी।
लेकिन एक ख़ास दिन जो है ये संसार के लिए एक तरीके से शुरुआत का पर्व भी है। ठीक निशिता काल के समय रात को 12 बजे के इधर उधर आद्या काली जन्म लेती हैं और उसकी अगली रात्रि को लक्ष्मी आती हैं। लक्ष्मी का आवागमन संध्याकालीन माना जाता है, काली का आवागमन अर्धरात्रि काल रात्रि में माना जाता है, जब कोई चंद्रमा विद्यमान नहीं होता। तो इसलिए काली को रात्रि की देवी कहा गया है। ये पर्व स्पेशली वो पर्व है जिस दिन आप मृत्यु भय से मुक्ति पा सकते हैं, आप मृत्यु को टाल सकते हैं, क्योंकि यमराज से भी परे अगर कुछ है संसार में, जो समय से भी परे है अगर इस संसार में, तो महाकाल का आधा अंश है जिसे हम महाकाली कहते हैं।
जी।
तो ये आद्या काली जयंती का पर्व है। ये अपने आप में सबसे बड़ा पर्व है और इसे kalichodas या काली दीपावली कहते हैं। यही कारण है कि kalichodas का दिन छोटी दीपावली के रूप में मनाया जाता है। छोटी दीपावली, हालांकि ये बड़ी दीपावली है, बड़ी बहन पहले आई थी, इसलिए इसे ही लक्ष्मी की बड़ी बहन माना जाता है। और इस दिन काली का जो आगमन था वो रात्रि को 12 बजे माना जाता है। आद्या काली जयंती रात्रि निशिता काल में मनाई जाती है।
जी, तो पंडित जी, जैसे माँ काली की पूजा तांत्रिक विद्याओं को सीखने के लिए भी की जाती है, यानी कि तंत्र को प्राप्ति के लिए या तांत्रिक विद्याओं को प्रयोग करने के लिए, क्या इस दिन पूजा करके माँ से तांत्रिक विद्या का वरदान लिया जा सकता है?
जी। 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 बिल्कुल लिया जा सकता है, लेकिन देखिए हम गृहस्थों के लिए, हम संपूर्ण संसार के लिए हमारे प्रोग्राम्स बनाते हैं।
जी।
काली की विद्या सबसे ज़्यादा काम आती है शत्रुओं से छुटकारा पाने के लिए, दुख दरिद्रता को दूर करने के लिए और साथ बसात के अंदर आपकी पीड़ाओं को, आपके कष्टों का निवारण करने के लिए। तो मैं एक छोटी सी विधि ज़रूर बताऊंगा आपको। देखिए, इस दिन मूलतः दक्षिण कालिका का दिन है, क्योंकि काली जो भी आई हैं वो दक्षिण से आई हैं, दक्षिण यम की दिशा भी है इस दिन, इसलिए एक मंत्र का जरूर जाप करें। और विशिष्ट मंत्र जो है काली गायत्री मंत्र है। ओम कालिकाय च विद्महे शमशान वासिने धीमहि तन्नो अघोरा प्रचोदयात। अघोरा जो शब्द है वो घोर से है। जब आपकी लिमिट खत्म हो जाती है, जब आपके हिम्मत की, आपके बल की, आपके जीवन की संभावना खत्म हो जाती है, उसके बाद का जो कर्म है वो अघोर कहलाता है। मतलब जो घोर से भी ऊपर आ जाए, कहते हैं ना घोर तप कर लिया। घोर तप का मतलब एक, एक लिमिट है कि अब मेरी इससे ज़्यादा लिमिट नहीं है, मैंने इतना तप कर लिया।
जी।
जब इसके बाद अगर आप में शक्ति आ जाए या इसके बाद का कोई कर्म हो जाए तो वो अघोर कहलाता है। तो अघोर जो संप्रदाय है उसकी स्वामिनी ही कालिका है और काली ही शमशान की वासिनी भी कहलाती हैं। यही मृत्यु की देवी भी हैं, क्योंकि जीवन से पहले मृत्यु विद्यमान थी। अगर आप हिस्ट्री में चले जाएंगे तो शिव आदि अनादि हैं, एकमात्र शिव ही हैं जो तब भी रहेंगे जब विष्णु नहीं रहेंगे, विष्णु बदल दिए जाएंगे। वो तब भी रहेंगे, विष्णु से पहले ब्रह्मा बदल दिए जाएंगे। एक हिस्ट्री सीरीज है। लेकिन आद्या काली और आदि महादेव तब भी रहेंगे जब विष्णु बदल दिए जाएंगे, एक नहीं हजारों। वो तब भी रहेंगे जब ब्रह्मा करोड़ों के तादाद में बदल दिए जाएंगे, लेकिन महाकाल और महाकाली विद्यमान जरूर रहेंगे।
तो पंडित जी, हमारे व्यूज़ के लिए वो उपाय बता दीजिए जो kalichodas पर सबके काम आए।
देखिए, ये खास दिन है दुख, दुर्भाग्य, दरिद्रता दूर करने के लिए और विशेषतर क्या, कर्जों को दूर करने के लिए। अगर आप भी कर्जों से घिरे हुए हैं, अगर आपके जीवन में भी कर्जों से मुक्ति आप पाना चाहते हैं तो एक विशिष्ट उपाय इस दिन जरूर करें। पूर्वमुखी होकर आप क्या करें, चार बत्ती वाला मिट्टी का दीपक जिसमें तेल भरा हो, घर के मुख्य द्वार पर रखें, निश्चित रूप से कर्जों से जरूर मुक्ति मिलेगी। राहु अपना रास्ता वहां छोड़ देता है जहां पर काली विराजमान हो जाती हैं। अगर आप मृत्यु भय से मुक्ति पाना चाहते हैं तो इस दिन क्या करें, सभी परिजनों के सिर से चार काली मिर्च के दाने वार कर कर्पूर से जला दें काली के निमित्त, निश्चित रूप से सब बीमारियां दूर होंगी।
बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी इस अहम जानकारी के लिए।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद नेहा जी, और दर्शकों आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
उम्मीद है ये जानकारी आप सबको बहुत पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स, इसी तरह की और भी जानकारियां हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन जाने से पहले हमारा YouTube channel Kundli TV, Facebook page Kundli TV like और शेयर करना ना भूलें।